Hello everyone, welcome to my YouTube channel accountancy by Akash Kaushik. आज की वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे क्वेश्चन नंबर 21 से 20 तक हम लास्ट वीडियो में कवर कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर इसको देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 21 में हमें क्या दिया गया है, तो क्वेश्चन नंबर 21 हम रीड कर रहे हैं। 21 में हमें दिया गया है कि अमर अकबर पार्टनर्स हैं एक फॉर्म में, और वो भी किस रेशियो में, टू रेशियो वन में वो पार्टनर्स हैं। थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को उनकी बैलेंस शीट में जनरल रिजर्व की वैल्यू दी गई है कितनी, 60,000। It was decided that in the future they will share profit and losses in the ratio of three ratio two, यानी कि अमर और अकबर का ओल्ड रेशियो भी दिया गया 2-1 और न्यू रेशियो 3-2 दिया गया है। Pass necessary journal entry in each of the following alternative cases. तो हमें जर्नल एंट्री पास करनी है, दो केस दिए गए हैं। पहला केस है when journal entry, uh, when general reserve is not to be shown in the new balance sheet. जब जनरल रिजर्व को बैलेंस शीट में शो आपको नहीं करना है तो क्या होगा। Second case when general reserve is to be shown in new balance sheet, जब इसको नई बैलेंस शीट में शो करना पड़ेगा तो क्या होगा। तो जब नई बैलेंस शीट में शो नहीं करना तो रिजर्व का पैसा पार्टनर्स को वापस दे दिया जाएगा। तो रिजर्व कितना था, 60,000, और रिजर्व या किसी भी तरह का फंड लायबिलिटी साइड में होता है और लायबिलिटी का बैलेंस क्या होता है, क्रेडिट। ठीक है, तो क्रेडिट बैलेंस से डेबिट साइड ही चला जाएगा। तो पहली एंट्री क्या की जाएगी, यहाँ करेंगे। तो पहली एंट्री होगी हमारी जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, और ये ओल्ड पार्टनर्स को ये पैसा वापस कर दिया जाएगा, वो भी ओल्ड रेशियो में। पार्टनर्स के नाम क्या हैं, Amar's capital account to Akbar capital account. Goodwill का पैसा था कितना, तो बैलेंस शीट में गुडविल का पैसा था 60,000, वो भी ओल्ड रेशियो में। ओल्ड रेशियो है टू रेशियो वन, यानी कि 40,000 अमर को वापस किया जाएगा ये पैसा और अकबर को 20,000। उसके बाद लिख दिया जाएगा बीइंग रिजर्व या फिर बीइंग जनरल रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड, किसके बीच में बेटा, ओल्ड पार्टनर्स के बीच में, वो भी ओल्ड रेशियो में। सेकंड पार्ट में दिया गया था अगर इसको न्यू बैलेंस शीट में दिखाना है तो बेटा रेशियो के चेंज होने का यहाँ पे दिखाया जाएगा, यानी कि हमें वर्किंग नोट यहाँ दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ वर्किंग नोट दिखा देंगे। वर्किंग नोट पार्टनर कौन है, दो हैं, अमर और अकबर। यहाँ लिखा जाएगा अमर और अकबर दो पार्टनर्स हैं। क्या निकालना पड़ेगा हमें? वर्किंग नोट में हम निकालेंगे सेक्रीफाइसिंग रेशियो। फॉर्मूला क्या होता है? Old ratio minus new ratio, old ratio minus new ratio. पहले अमर का ओल्ड रेशियो क्या है? टू बाई थ्री, ओ अकबर का है वन बाई थ्री, माइनस इनका बेटा न्यू रेशियो है थ्री रेशियो टू, यानी कि three over five and two over five. LCM आ जाएगा फिफ्टीन, यहाँ पर भी एलसीएम कितना आ जाएगा? फिफ्टीन। ठीक है, फिर यहाँ देखेंगे फाइव टाइम्स यानी कि आ जाएगा टेन, ये थ्री टाइम्स यानी नाइन, यानी कि वन ओवर फिफ्टीन। यहाँ करेंगे फाइव माइनस सिक्स यानी कि माइनस वन बाय फिफ्टीन, यानी कि रेशियो के चेंज होने से अकबर को क्या हुआ है? गेन हुआ है। ठीक है, अब गेन हो गया तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे? फर्म की गुडविल से। फर्म की गुडविल कितनी है? सिक्सटी थाउजेंड। यहाँ कर दिया जाएगा सिक्सटी थाउजेंड, यहाँ पर भी किया जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा माइनस का फोर थाउजेंड और यहाँ आ जाएगा प्लस का फोर थाउजेंड। तो रेशियो के चेंज होने से सेक्रीफाइस किसने किया है? अमर ने किया है। और गेन किसने किया है? अकबर ने किया है। जब अकबर ने गेन किया है फोर थाउजेंड का, तो बेटा वो कंपनसेशन की अमाउंट पे करेगा, डेबिट करेंगे इसको। तो एंट्री क्या बनेगी? Akbar's account debit to Amar capital account. कितना डेबिट करेगा? ये पैसा दिया जाएगा कितना? फोर थाउजेंड। तो अकबर पैसा पे करेगा अमर को, तो एंट्री क्या बनेगी? Akbar's capital account debit to Amar's capital account. और यहाँ पर कंपनसेशन का पैसा जो अकबर दे रहा है अमर को, वो कितना पैसा दे रहा है? फोर थाउजेंड। बीइंग बीइंग क्या कर देंगे? एडजस्टमेंट मेड, जो एडजस्टमेंट हमने की है। ठीक है, अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। अब देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू में दिया गया है कि मीता, गोपाल और फरहान पार्टनर्स हैं, वो भी three ratio two ratio one में। फिर इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह को they decided to change the profit sharing ratio five three two, यानी कि ओल्ड रेशियो दिया गया है पार्टनर्स का और न्यू रेशियो हमें दिया गया है। On this date balance sheet showed a deferred advertisement expenditure thirty thousand और कंटिजेंसी रिजर्व नाइन्टी थाउजेंड। ठीक है, तो आपको पता है डेफर्ड एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर हमारा बैलेंस शीट की एसेट साइड में मिलता है और किसी भी तरह का रिजर्व या फंड लायबिलिटी साइड में मिलता है।
गुडविल दी गई है, कुछ नहीं पता, तो ये पूरी फर्म की गुडविल दी गई है, कितनी है? Four lakh eighty thousand. Pass necessary journal entries, entry नहीं एंट्रीज, एक से ज़्यादा करनी है entries for the above transaction in the books of the firm on its reconstitution. बेटे C B S E twenty nineteen का क्वेश्चन है, तो एंट्रीज करनी है। तो आपको पता है ये क्या है, हमारा एसेट साइड में मिलता है डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम, और ये भी डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम है, ये कहाँ मिलता है? लायबिलिटी साइड में। तो स्टार्ट करेंगे और फर्म की गुडविल है, स्टार्ट करते हैं। Solution नंबर ट्वेंटी टू। तो जो भी डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम है सबसे पहली एंट्री उनकी की जाएगी। तो पहली बात तो डेफर्ड एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर हमारा एक क्या एसेट साइड में मिलता है डिस्ट्रीब्यूटेबल आइटम, ये कहाँ जाएगा? क्रेडिट साइड में जाएगा। तो पहली एंट्री क्या बनेगी? पार्टनर्स को डेबिट में लिखेंगे। पार्टनर्स का नाम क्या है? मीता, गोपाल और फरहान। ठीक है, तो यहाँ लिखा जाएगा Meeta's capital account debit, then Gopal's capital account debit, उसके बाद Farhan's capital account debit to क्या है? Deferred advertisement to deferred advertisement expenditure account कितना था? थर्टी थाउजेंड। वो भी किस रेशो में? ओल्ड रेशो में। ओल्ड रेशो क्या दी गई है हमें क्वेश्चन में? थ्री टू वन। तो यहाँ आ जाएगा fifteen thousand, ten thousand, five thousand. उसके बाद being deferred advertisement shared among the partners. फिर सेकंड एंट्री देखेंगे, क्या दिया था? रिजर्व था। रिजर्व बेटा लायबिलिटी साइड में होता है, यानी कि क्रेडिट साइड में एंट्री करते हुए कहाँ जाएगा? डेबिट साइड में। तो एंट्री क्या बनेगी? Contingency reserve account debit to old partners. कौन कौन है? Meeta's capital account to Gopal's capital account to last partner का नाम क्या है? Farhan, to Farhan's capital account. कितना है बेटा? नाइन थाउजेंड है ये रिजर्व, वो भी ओल्ड रेशो में ही होगा। थ्री टू वन ही आ जाएगा, forty five hundred, three thousand, fifteen hundred. ठीक है, बीइंग करके नरेशन लिख दी जाएगी, बीइंग कंटिजेंसी रिजर्व शेयर्ड। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन में हमें दिया गया था क्या? गुडविल, फर्म की गुडविल है, तो बेटा रेशियो के चेंज होने से फर्क तो पड़ेगा, तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो लगा देंगे क्या? Old ratio minus new ratio. किनका? तीनों पार्टनर्स का। कौन कौन? मीता, गोपाल और फरहान। तो यहाँ लिखेंगे मीता, गोपाल और यहाँ लिखा जाएगा फरहान। तो बेटा सबसे पहले लिखेंगे मीता का ओल्ड रेशियो, मीता, गोपाल और फरहान का, इनका ओल्ड रेशियो कितना दिया गया है? थ्री टू वन, यानी कि three by six, two by six, one by six minus बेटा इनका नया रेशियो, तो नया रेशियो कितना है? पाँच तीन दो, यानी कि five by ten, three by ten, two by ten. ठीक है, इनका एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा थर्टी, यहाँ पर भी एलसीएम आ चुका है थर्टी और यहाँ पर भी एलसीएम आ चुका है हमारा थर्टी। सिक्स कितने होता है? थर्टी, फाइव टाइम्स, फाइव से करेंगे फिफ्टीन, टेन थ्री टाइम्स थ्री से करेंगे फिफ्टीन, कितना आ गया? ज़ीरो बाय थर्टी, यानी कि रेशियो के चेंज होने से मीता को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। गोपाल बेटा सिक्स फाइव टाइम्स यानी कि फाइव टू जा ten, three time nine means one over thirty. Farhan में क्या बेटा सिक्स फाइव टाइम्स फाइव से करेंगे फाइव माइनस थ्री से करेंगे थ्री टू जा सिक्स, इनकी minus one over thirty. Ratio के चेंज होने से इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा मीता को, गोपाल ने सेक्रीफाइस किया, फरहान को गेन हुआ है। मल्टीप्लाई कर देंगे फर्म की गुडविल से, फर्म की गुडविल दी गई है फोर लाख एटी थाउजेंड, यहाँ लिखेंगे four lakh eighty thousand, four lakh eighty thousand और यहाँ कितना आ जाएगा बेटा? सिक्सटीन थाउजेंड।
और यहाँ आ जाएगा नेगेटिव का सिक्सटीन थाउजेंड। नेगेटिव का मतलब फरहान ने रेशियो के चेंज होने से क्या किया है, गेन किया है। गेन किया है तो कंपनसेशन के तौर पे ये पैसा देगा उस पार्टनर को जिसने सेक्रीफाइस किया, यानी कि गोपाल को पैसा दिया जाएगा। वो पैसा कौन देगा, फरहान ये पैसा देगा। तो इसकी एंट्री करेंगे, तो एंट्री होगी Farhan's capital account debit to, पैसा किसको दिया जाएगा, जिस पार्टनर ने सेक्रीफाइस किया है, टू गोपाल्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है, being adjustment made, being adjustment made. तो कितना पैसा दिया फरहान ने गोपाल को कंपनसेशन का, सोलह हज़ार रुपये, सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में हमें क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखते हैं तो यहाँ दिया गया है हमें कि एक्स वाई जेड पार्टनर्स हैं फाइव थ्री टू में, यानी कि ओल्ड रेशियो दिया गया है और उनका फ्यूचर प्रॉफिट मतलब कि न्यू रेशियो है टू थ्री फाइव। फिर दे ऑल्सो डिसाइड, ये सारी इन्फॉर्मेशन है जनरल रिजर्व, किसी भी तरह का रिजर्व या फंड हमें लायबिलिटी साइड में मिलता है। प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस है, यानी लायबिलिटी साइड का बैलेंस है। Advertisement suspense account debit side का बैलेंस है। आपको एक पास एन, एन मतलब सिंगल की बात चल रही है, एडजस्टमेंट एंट्री, एक ही एंट्री पास करनी है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के अंदर हमें जो बेसिक इन्फॉर्मेशन दी गई है उससे करेंगे। तो हमें ओल्ड रेशियो पार्टनर्स का दिया गया है, तो old ratio of X Y and Z कितना दिया गया है, five three two, five ratio three ratio two. Question में हमें न्यू रेशियो भी दिया गया है, पार्टनर्स का नया रेशियो भी दिया गया है, new ratio of X Y and Z, वो कितना दिया गया है, two ratio three ratio five, ठीक है। तो हम क्या निकाल लेंगे, सेक्रीफाइसिंग रेशियो। सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है, old ratio minus new ratio, old ratio minus new ratio. तो चेक करेंगे भाई रेशियो के चेंज होने से किस पार्टनर से गेन के किस पार्टनर ने सेक्रीफाइस किया। तो यहाँ आ जाएगा कितना, five by ten, three by ten, two by ten minus two by ten, three by ten, five over ten. LCM आ जाएगा सभी का टेन, यहाँ पर भी आ गया टेन और यहाँ पर भी आ गया टेन। ये आ गया three by ten, zero minus three by ten. जिसका नेगेटिव आ गया यानी उसने क्या किया, गेन किया, मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, फर्म की गुडविल से। अब यहाँ नई चीज़ क्या आ गई कि यहाँ पर फर्म की गुडविल नहीं है, यहाँ पे फर्म की गुडविल नहीं है, तो नेट इफेक्ट देखा जाएगा या फिर एडजस्टेड अमाउंट कहते हैं उसे। तो भाई किसी ना किसी वैल्यू से तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ लिखेंगे क्या, एडजस्टेड अमाउंट। तो बेटा जनरल रिजर्व था क्वेश्चन में, जनरल रिजर्व का पैसा पार्टनर्स को वापस कर दिया जाता है, तो इसको क्या किया जाएगा, प्लस प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट का बैलेंस है बेटा, ये पैसा भी वापस किया जाता है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का कौन सा बैलेंस है, क्रेडिट साइड का, बस एडवर्टीजमेंट का पैसा माइनस किया जाता है। बताया था मैंने आपको advertisement suspense account, debit side के सारे आइटम माइनस होंगे और क्रेडिट के प्लस। तो ये था सिक्स थाउजेंड रुपी, उसके बाद था ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ और माइनस में है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़। तो एडजस्टेड अमाउंट क्या आएगी इसमें, आ जाएगी एटीन थाउजेंड। अगर गुडविल नहीं है तो एडजस्टेड अमाउंट को हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी, वो आ चुकी है एटीन थाउजेंड। मल्टीप्लाई कर देंगे एडजस्टेड अमाउंट को यहाँ से, तो अठारह हज़ार यहाँ करेंगे और सॉल्व करेंगे तो ये आ गया फिफ्टी फोर हंड्रेड, ठीक है, और यहाँ पे आ गया माइनस का fifty four hundred. It means ये नेगेटिव का है, तो इस पार्टनर ने क्या किया है, रेशियो के चेंज होने से इसने गेन किया है, तो ये पैसा देगा, इसका अकाउंट डेबिट हो जाएगा। और ये पैसा किसको दिया जाएगा, जिसने सेक्रीफाइस किया, एक्स को ये पैसा दिया जाएगा। तो इसकी एंट्री कर दी जाएगी। तो इसकी एंट्री करेंगे यहाँ पर कि भाई पैसा किसने दिया, जिसने गेन किया, यानी कि जेड ने गेन किया है, तो लिखा जाएगा Z's capital account debit to X capital account being adjustment made, being adjustment made. ठीक है, कितना पैसा जेड ने दिया है कंपनसेशन के तौर पर वाई को, एक्स को, तो जेड ने एक्स को पैसा दिया है फिफ्टी फोर हंड्रेड। ठीक है, ये हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री भी कंप्लीट। अब करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर।
अब करेंगे हम question number twenty four. Question number twenty four में दिया गया है कि भव्या और साक्षी पार्टनर्स हैं थ्री रेशियो टू में। फिर बैलेंस शीट आपको दी गई है क्वेश्चन में। फिर यहाँ पर दिया गया है नीचे कि partners have decided to change their profit sharing ratio to one ratio one की न्यू रेशियो दी गई है, ओल्ड रेशियो हमें दी गई है। फिर investment is to be valued at twenty thousand, goodwill is of the firm to valued at twenty four thousand, और आपको क्या दे रखा है, general reserve not to be distributed between the partners, वो रिजर्व डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना है। You are required to pass necessary journal entries, मतलब एक से ज़्यादा एंट्री आपको पास करनी है और अपनी वर्किंग को भी शो करना पड़ेगा। ये सी बी एस ई के सैम्पल पेपर ट्वेंटी एटीन में आ रखा है। तो स्टार्ट करते हैं, हमें एंट्री पास करनी तो इन्वेस्टमेंट की, गुडविल की और जनरल रिजर्व की। तो स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन में हम देखेंगे और कोई इन्फॉर्मेशन है हमारे पास, बिल्कुल है। हमारे पास क्या दिया गया है, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड फंड भी दिया गया है कि फर्म ने इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड बना रखा था बीस हज़ार रुपये का, और जनरल रिजर्व भी बना रखा था कितना, twenty three thousand four hundred rupees का। ठीक है, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी आ गई है, ट्वेंटी थाउजेंड। पहले इन्वेस्टमेंट थी कितनी, तो इन्वेस्टमेंट पहले थी तीस की, थर्टी की इन्वेस्टमेंट अगर हो चुकी है ट्वेंटी की, तो फर्म को लॉस हो गया टेन थाउजेंड का। अभी टेन थाउजेंड का लॉस फर्म अपनी जेब से पे करती अगर उन्होंने इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड नहीं बनाया होता तो। तो टेन थाउजेंड का लॉस इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड में से एडजस्ट कर दिया जाएगा। तो बीस हज़ार रुपये में से दस हज़ार रुपये का जो लॉस हुआ है इन्वेस्टमेंट पर वो पैसा दे दिया जाएगा और बचे हुए बीस में से दस हज़ार रुपये ये पार्टनर को वो पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा। तो पहले एंट्री करेंगे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड की। ठीक है, तो यहाँ लिखा जाएगा फर्स्ट नंबर पे investment fluctuation fund account debit to. Fund बना कितना था फर्म में, बीस हज़ार रुपये का फंड बना था, जिसके ऊपर लॉस हो चुका है। इन्वेस्टमेंट पर जो लॉस हो गया है वो कितना हो चुका है, टेन थाउजेंड रुपीज़ का। तो अभी दस हज़ार रुपये बचे हुए हैं, ये पैसा पार्टनर्स को वापस कर दिया जाएगा। पार्टनर है कौन, भव्या कैपिटल अकाउंट और साक्षी। तो भव्या और साक्षी को ये पैसा वापस कर दिया जाएगा, वो भी किस रेशो में, ओल्ड रेशो में ये पैसा उनको रिटर्न कर दिया जाएगा। तो टेन थाउजेंड बचा है थ्री टू में, यानी कि सिक्स थाउजेंड भव्य को रिटर्न किया जाएगा और साक्षी को फोर थाउजेंड। ठीक है, बीइंग करके investment loss settled by fund, being loss on investment settled by investment fluctuation fund. ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन में हमें नेक्स्ट क्या दिया गया है, तो फर्स्ट हमारा हो गया है। सेकंड पॉइंट पे हमें क्या दिया गया था? हमें दिया गया था कि जनरल रिजर्व, ठीक है, तो जनरल रिजर्व को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना, वो कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे करेंगे क्या, नहीं करना तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाल लेंगे। और दूसरा एक हमें जनरल रिजर्व है, दूसरा गुडविल भी दिया गया है। तो सबसे पहले तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाल लेंगे भव्य और साक्षी का। क्या आएगा, old ratio minus new ratio. Old ratio कितनी है, थ्री रेशियो टू, यानी कि three over five minus two over five minus new ratio क्या है पार्टनर्स की, वन रेशियो वन, यानी कि means one by two, one by two. इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये आ जाएगा वन बाय टेन और दूसरे वाले का आ जाएगा माइनस वन बाय टेन। यानी कि रेशियो के चेंज होने से साक्षी ने क्या किया है, गेन किया है, साक्षी को प्रॉफिट हुआ है। मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा जनरल रिजर्व से। कितना, twenty three thousand four hundred, twenty three thousand four hundred, ठीक है। ठीक है, आ गया टू थ्री फोर ज़ीरो और यहाँ पर भी आएगा माइनस का टू थ्री फोर ज़ीरो, यानी कि रेशियो के चेंज होने से साक्षी ने गेन किया है, तो ये पैसा कंपनसेशन का साक्षी पे करेगी किसको, भव्या को, ठीक है। तो एंट्री क्या बनेगी, भव्यास कोई भव्या को ये पैसा दिया जाएगा, तो एंट्री बनेगी Sakshi's capital account debit, Sakshi's capital account debit to Bhavya's capital account. कितना पैसा, two three four zero, two thousand three hundred forty being general reserve settled या फिर एडजस्टेड। उसके बाद हमें नेक्स्ट क्या दिया गया है, हमें दिया गया है गुडविल। गुडविल के साथ भी सेम इसी हिसाब से होगा। तो वहाँ पर रेशियो कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, रेशियो तो हमें पता है सेक्रीफाइसिंग वन बाय टेन आ चुकी है और कितनी आ चुकी है, minus one by ten. Multiply कर देंगे किससे, फर्म की गुडविल से। फर्म की गुडविल कितनी दी गई है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, यहाँ लिख दिया जाएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये कितना आ गया ट्वेंटी फोर हंड्रेड, और यहाँ कितना आ गया माइनस का ट्वेंटी फोर हंड्रेड, ठीक है। और नेगेटिव आते ही हमें पता है, नेगेटिव आते ही कहाँ जाएंगे, डेबिट में लिखा जाएगा। तो यहाँ नेगेटिव है, तो इसने क्या किया, रेशियो के चेंज होते ही गेन किया है, तो ये कंपनसेशन का पैसा पे करेगी साक्षी। तो एंट्री क्या बनेगी, Sakshi's capital account debit, Sakshi's capital account debit to, Sakshi पैसा किसको पे करेगी, भव्या को, to Bhavya's capital account being goodwill adjusted. और कितना पैसा पे किया है, ये पे किया है ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़, चौबीस सौ रुपये। ठीक है, तो हमारा ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर तक कवर हो गया। आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.